अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. Vegetables grow करना कुछ मुश्किल नहीं है, लेकिन हमें उनकी मिट्टी कैसी बनानी है, खाद कौन सी देनी है, ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। मुझे बहुत सारे फ्रेंड्स अक्सर पूछते हैं कि आप इनको कौन सा फर्टिलाइज़र देती हैं, तो मैं जो फर्टिलाइज़र देती हूँ वही शेयर करती हूँ आपसे हमेशा। और मट्टी मैं किस तरह से बनाती हूँ वो भी मैं काफ़ी दफ़ा आपको वीडियोस के थ्रू शेयर कर चुकी हूँ। और वेजिटेबल्स की अपडेट भी आपके साथ मैं इसी तरह शेयर करती हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि आप जो है वो जो चीज़ हम दिखा रहे हैं या बता रहे हैं तो उससे हमें कितना फ़ायदा मिल रहा है और हमारी सब्ज़ियाँ या प्लांट्स कैसे ग्रो हो रहे हैं वो भी गमलों में। तो यहाँ पे सलाद पत्ता है, इसको आप जितनी जल्दी हार्वेस्ट करेंगे उतना ही ये टेस्टी होता है। अगर आप इसको उतारने में लेट करेंगे तो इसका जायका थोड़ा कड़वा हो जाता है। और अगर आप भी चाहते हैं कि आपको अपने पॉट्स में से रेगुलर हार्वेस्टिंग मिलती रहे, यानी कि कंटिन्यूसली वहाँ से कुछ ना कुछ सब्ज़ी आप उतारते रहें, तो जिस तरीके से मैं मट्टी तैयार करती हूँ या किचन का वेस्ट, घर का वेस्ट अपने पौधों को देती हूँ ऑर्गेनिक टोटली, आप भी उसी तरह करें। अभी मैंने एक पॉट को रेडी करना है तो उसमें मैं यूज़ करूँगी किचन का वेस्ट डायरेक्ट। और बहुत सारे फ्रेंड्स जो हैं उनके क्वेश्चंस रहते हैं कि इस तरह से हमारे पौधों में तो फंगस लग जाता है, लेकिन मेरे पौधों में नहीं लगता है, तो उसके लिए फिर मैं उनके साथ शेयर कर रही हूँ आपने इसको डायरेक्ट कैसे यूज़ करना है। ये मेरा गमला जो है पॉट है एक्चुअली राउंड सा बना हुआ, और इसके अंदर था पुदीना, तो पुदीना मैंने निकाल दिया था। तो उसको क्यों निकाला था वो भी इंशाल्लाह पुदीने के लिए भी आपके साथ टिप्स शेयर करूँगी। तो यहाँ पे मैंने किचन का वेस्ट ले लिया है। अब आपको देखना ये है कि आप जो किचन का वेस्ट ले रहे हैं उसमें कौन-कौन से छिलके हैं जिनको कि आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लेते हैं खरबूजे के, तरबूज के या इस तरह के गीले छिलके जो कि बहुत मीठे भी होते हैं, तो उसकी वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है आपकी मिट्टी में और उसकी वजह से काफ़ी चींटियाँ भी आएंगी। तो आपने कोशिश करना है इस तरह के छिलके इस्तेमाल करने हैं जिनका कि उतना आपको उसमें शुगर ना हो या गीलापन ना हो। अब यहाँ देखिए जो सब्जियों के छिलके होते हैं या बनाना के हैं, अंडों के, प्याज के, आलू के, तो ये ऐसे छिलके हैं कि जिनकी वजह से कोई इशू नहीं आता। तो अगर हम इसको डायरेक्ट इस्तेमाल करेंगे तो आपने क्या करना है, पॉट में एक अच्छा सा खड्डा कर लेना है, अब सारी मिट्टी उठा के और इस तरह से इसको उसके अंदर डाल देना है।
छोटे छोटे पीसेस करके भी डाल सकते हैं और बड़े भी डाल सकते हैं, लेकिन बड़े जो हैं वो जल्दी डीकम्पोज नहीं होंगे। जो छोटे टुकड़े होते हैं वो जल्दी डीकम्पोज होना शुरू हो जाते हैं। अब डायरेक्ट जब हम डालते हैं ना तो ये जल्दी खाद बन जाती है। इसको हार्डली जो है ना वो आठ से दस दिन लगेंगे खाद के बनने का अमल जो है वो बहुत तेज़ होता है वो इसलिए कि इसमें मट्टी का पोर्शन ज़्यादा होता है। इसमें मट्टी का भी पोर्शन ज़्यादा होगा। उसके अलावा हमने मट्टी में जो खाद मिक्स की होती है उस खाद की वजह से भी इसमें जल्दी जल्दी जो माइक्रोब्स हैं वो बनते हैं और जल्दी जल्दी जो आ, हमारा किचन का कचरा है वो खाद में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। तो इसी तरह मैं इस तरफ भी डाल दूँगी थोड़े से, यानी कि हमने इवन रखना है दोनों साइड पे। अगर आपके पास ज़्यादा किचन का कचरा है तो आप इस तरह से चारों साइडों में इसकी, अगर गमले गुलाई में हैं या आपका दस इंच का गमला है तो आपने उसके ऊपर की मट्टी उतार के उसके अंदर नीचे इसको फिल कर देना। लेकिन कोशिश करनी है कि जब आप इस तरह से गड्ढा खोद दें तो नीचे कम अज़ कम भी दो से तीन इंच की मट्टी ज़रूर हो। उस मट्टी में जितनी भी इसके अंदर से लिक्विड खाद निकलेगी वो उस मट्टी में चली जाएगी और वो हमारे पौधों को मिलेगी और यहाँ पे इसकी जो ड्राई खाद है वो बन जाएगी। तो मैंने दोनों तरफ, चूँकि ये गुलाई में था तो दोनों तरफ इक्वल करके इसको इसमें डाल दिया है और ऊपर मैंने मट्टी की तह डाल दी है। मट्टी की जो तह ऊपर है वो कम अज़ कम भी चार से पाँच इंच की है। तो हम इसमें कोई भी पौधा जब लगाएंगे तो जब तक उसकी जड़ें वहाँ जानी हैं वहाँ पे वो खाद बन चुकी होगी। तो मैं अपने किचन का जो वेस्ट है वो इसी तरह अपने गमलों में डंप करती हूँ और काफ़ी टाइम से मैं इसी तरह से डाल रही हूँ तो मुझे बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलते हैं। इसीलिए मैंने अलग से खाद बनाना छोड़ दी है। आप हर पॉट में एक एक करके इस तरह से डाल सकते हैं। जो भी आपका गमला खाली होता जाए उसमें इसी तरह से आप ये प्रोसेस करते जाएं और फिर उसमें पौधे लगा लें। आपको ऊपर से बहुत ज़्यादा खादें नहीं देनी पड़ेंगी। अभी इस मट्टी में मैंने काफ़ी सारी चाय की पत्ती जो है वो खुश्क की थी, वो मिक्स की थी। अब एक दो दिन के लिए ये धूप में पड़ा रहेगा और उसके बाद फिर इसमें हम कोई भी वेजिटेबल के सीड लगा सकते हैं। कोशिश करें जहाँ पे आपने पत्तों वाली सब्जियाँ लगाई हैं दोबारा वहाँ पे ही पत्तों वाली ना लगाएं सब्जियाँ, वहाँ पे आप कोई और फ्रूटिंग वाला प्लांट लगाएं ताकि जो मट्टी है उसकी पीएच लेवल और उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो सभी सब तरह के पौधों को मिल जाएं। क्योंकि अगर हम उसमें फिर से पत्तों वाली सब्ज़ी लगाएंगे तो उसमें नाइट्रोजन की चूँकि कमी हो चुकी होगी, क्योंकि नाइट्रोजन रिच खाद ही चाहिए होती है पत्तों वाली सब्जियों को, तो इसलिए फिर आपको ऊपर से खाद देनी पड़ेगी, उतनी अच्छी वहाँ पे पत्तों वाली सब्ज़ी ग्रो नहीं होगी। तो इसलिए बेहतर है कि अब उसमें आप जो है ना वो या तो बैंगन का पौधा लगा दें, चिली का है, टमाटो का है, इस तरह का, क्योंकि उनको जो है वो फॉस्फोरस चाहिए, पोटाश चाहिए या फिर कैल्शियम चाहिए है, जो कि उस मिट्टी में अच्छा खासा होगा, जो कि पत्तों वाली सब्ज़ी ने नहीं लिया। तो इसलिए पॉट बदल के, सब्ज़ी बदल के लगाया करें ताकि आपके पास ढेर सारी सब्ज़ियाँ अच्छी सी तैयार होती रहें और आपको बार बार खाद ना देनी पड़े। ये दोनों जो ग्रो बैग्स हैं, पोली बैग्स हैं, इनको भी मैंने इसी तरह से फिल किया है और एक दो दिन के लिए छोड़ दिया है। अब इसके अंदर मैं सीड डालूँगी, इंशाल्लाह वो भी जब मैं डालूँगी तो ज़रूर शेयर करूँगी आपसे। आप बहुत सारी सब्ज़ियाँ इसी तरह इनमें ग्रो कर सकते हो, बहुत कम खाद देनी पड़ती है, कोई आपको टेंशन नहीं होती कि आपने जो है ना वो बार बार खाद देनी है, फंगस भी नहीं लगेगा, क्योंकि जब आप प्लांट लगाएंगे तो आप उसमें थोड़ा सा राख या फंगीसाइड भी डाल दीजिएगा। होपफुली कि वीडियो यूज़फुल रहेगा आपके लिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।